दोस्तों, जब हम लोग अपना फेसबुक अकाउंट का प्रोफाइल क्रिएट करते हैं तब हम अपनी एक Gmail id उस प्रोफाइल के अंदर ऐड करते हैं। कुछ टाइम के बाद या तो हम उस ईमेल को भूल जाते हैं या फिर हम उस पुरानी ईमेल को हटाकर एक नई जीमेल ऐड करना चाहते हैं। वो आप किस तरह से कर सकते हैं ये आज की मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आप अपना फेसबुक प्रोफाइल ओपन करेंगे। जैसे ही आप ओपन करते हैं तो सबसे टॉप पे देखेंगे तीन डैश का ऑप्शन होता है, हमें यहीं पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप इस प्रोफाइल पेज पर आ जाते हैं। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड आ जाना है। नीचे की साइड आप देखेंगे कि आपके सामने तीन ऑप्शन होते हैं। उसमें सेकंड नंबर में एक ऑप्शन होता है सेटिंग एंड प्राइवेसी, हमें यहीं पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पर करते हैं तो एक नया पेज खुलकर आता है। यहाँ पर सबसे टॉप पे एक ऑप्शन होगा सेटिंग, कुछ नहीं करना, सीधा इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप एक नए पेज पर आते हैं जहां पर सबसे टॉप पे देखेंगे अकाउंट सेंटर। अकाउंट सेंटर के अंदर सबसे टॉप पर ही पर्सनल डिटेल का एक फोल्डर होता है। हमें कुछ नहीं करना, सीधा इस पर क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल को करने के बाद आप अपने अकाउंट सेंटर में आ जाते हैं। यहाँ पर आपकी पर्सनल सारी डिटेल्स होती है। इसके बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड नंबर पर एक पर्सनल डिटेल का फोल्डर है, हमें यहीं पर क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल्स में यहाँ पर हमारे सामने हमारी कॉन्टैक्ट इन्फो और बर्थ डेट खुलकर आ जाती है, जिसे हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। क्योंकि हमें ईमेल्स चेंज करनी है इसलिए हम ईमेल पे क्लिक करेंगे। ईमेल पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ ऑलरेडी एक मेरी ईमेल्स है। मुझे ये ईमेल हटा के एक नई ईमेल ऐड करनी है। इसके लिए आप नीचे की साइड देखेंगे तो ऐड न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन होता है, हमें यहीं पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करते हैं ये हमसे पूछता है कि क्या आप मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं, क्या आप ईमेल ऐड करना चाहते हैं। आप चाहें तो इन दो में से कोई सी भी चीज़ ऐड कर सकते हैं, दोनों भी कर सकते हैं, जैसा आपको बेस्ट लगे। हमें ईमेल करना है तो ईमेल पे क्लिक कर देते हैं। ईमेल पे क्लिक करने के बाद ये हमसे पूछता है कि कौन सी नई Gmail id है जो आप इस प्रोफाइल के साथ में लिंक करना चाहते हैं। इसके लिए मैं अपनी एक जीमेल डाल देता हूं। जीमेल एंटर करने के बाद नीचे की साइड हमारा प्रोफाइल खुल के आता है। उसके साथ में राइट साइड में देखेंगे एक टिक का ऑप्शन होता है, आपको उसे टिक कर देना है। टिक करने के बाद सबसे बॉटम में नेक्स्ट का ऑप्शन होता है, आपको सीधा नेक्स्ट कर देना है। यहाँ से फेसबुक आपकी नई Gmail id पर एक ओटीपी भेजता है, जिसे आपको यहाँ पर एंटर करना होता है कंफर्मेशन के लिए। मैं उसे एंटर कर देता हूँ।
ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे की साइड देखेंगे एक नेक्स्ट का ऑप्शन होता है, हमें यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरी नई ईमेल आईडी यहाँ पर ऐड हो चुकी है और साथ ही मेरी पुरानी ईमेल आईडी भी शो कर रही है। अगर आप चाहते हैं दोनों ईमेल आईडी रहना तो आप इसे छोड़ सकते हैं या फिर आप पुरानी ईमेल आईडी को डिलीट कर सकते हैं। उसे करने के लिए आपको पुरानी जीमेल आईडी पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक डिलीट का ऑप्शन होता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद पुरानी जीमेल आईडी डिलीट हो जाती है और नई जीमेल आईडी आपकी इसके साथ लिंक हो जाती है। आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं।